Hello friends, today we will discuss about the cellular ageing. Okay friends, actually हमारे Cellular Aging ये जो टॉपिक है ये हमारे सेल इंजरी वाले चैप्टर में है। Cellular Aging और Ageing, Ageing का स्पेलिंग जो देखिएगा यहाँ मिस्टेक नहीं है। हर्ष मोहन में Cellular Aging मतलब मीन्स हर्ष मोहन में और रॉबिन्स के बुक में ऐसे ही स्पेलिंग्स लिखा हुआ है। ओके फ्रेंड्स, तो पढ़ते हैं हम लोग Cellular Aging होता क्या है। What is the ageing? Study of the ageing phenomena of getting old is called is called gerontology. मतलब ageing phenomena, study of the ageing phenomena, Ageing को हम लोग जेरोंटोलॉजी के अंतर्गत पढ़ते हैं। हम्म, जो Ageing मीन्स होता क्या है? गेटिंग ओल्ड, ओल्ड होने के प्रोसेस को ही क्या बोलते हैं? Ageing बोलते हैं। तो second point, progressive changes over time leading to loss of the physiological function and eventually death. क्या होता है कि Ageing progressive changes over time, मतलब समय के साथ जो चेंजेस होता है जिसके वजह से लॉस ऑफ फिजियोलॉजी, मतलब कोई एक सेल है, न्यू सेल है या फिर कोई एक बेबी है, चाइल्ड, हाँ, उसके अंदर सारे सेल्स न्यू होंगे, तो उसके जैसे जैसे समय बीतता जाएगा उसमें चेंजेज आएँगे, जिसके वजह से loss of the physiological function, cell का फिजियोलॉजिकल फंक्शन कम होगा, बॉडी का फिजियोलॉजिकल फंक्शन कम होगा, फिजियोलॉजिकल एंड इवेंचुअली डेथ, और एक ना एक दिन सेल का डेथ हो ही जाना है। तो इसी प्रोसेस को बोलते हैं हम लोग Ageing. एक और हमारा डेफिनेशन है, Ageing is the decrease और negative physiological changes over time over body, मतलब जैसे जैसे समय बीतता है, हाँ, वैसे वैसे जो ओवर बॉडी, बॉडी पे जो, जो निगेटिव चेंजेस होते हैं, बॉडी में जो निगेटिव, जैसे जैसे समय हम लोग पास करते हैं वैसे वैसे हमारे बॉडी में निगेटिव चेंजेस ही होता है, बॉडी में जो भी फंक्शंस हैं वो डिक्रीज होते हैं। तो इसी प्रोसेस को बोलते हैं हम लोग Ageing. Cellular Aging is the result of a progressive decline in the life span and functional activity of cell. Cellular Aging होता क्या है? Result of the progressive decline, मतलब प्रोग्रेसिव मतलब स्टेप बाय स्टेप डिक्रीज होने वाले फंक्शन को इन द लाइफ, लाइफ में जो step by step functions decrease होते हैं, physiological action, functional activity of the cell, मतलब सेल की फंक्शनल एक्टिविटी जैसे जैसे मैं एक्चुअली मान लीजिए यहाँ पे एक अगर सेल है, न्यू सेल है, जैसे जैसे समय बीतता जाएगा, दो साल, दस साल, पाँच साल बाद इसकी जो फंक्शनल एक्टिविटी है वो डिक्लाइन होती जाएगी, डिक्रीज होती जाएगी। इसे, इसी प्रोसेस को क्या बोलते हैं? Ageing बोलते हैं। Ageing किस किस फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, आप ये पढ़ें। Factor responsible for the ageing, ageing के लिए कौन कौन से फैक्टर, मेन फैक्टर्स, वैसे तो फैक्टर Ageing के लिए बहुत सारे हैं, बट मेन फैक्टर्स जो है वो पढ़ेंगे हम लोग। तो पहला है इन्वायरमेंटल एंड मेटाबॉलिक इंसल्ट, पहला हमारा हो गया इन्वायरमेंटल एंड मेटाबॉलिक इंसल्ट। अभी इसको हम लोग आगे पढ़ेंगे।
टीलोमर शॉर्टनिंग दूसरा and abnormal protein homeostasis and decrease cellular replication okay decrease cellular replication हो गया टीलोमर शॉर्टनिंग हो गया, ये दोनों एक दूसरे से रिलेटेड हैं, ये ये दोनों ओके ये दोनों एक दूसरे से रिलेटेड हैं telomere shortening and decrease cellular replication okay friends तो फैक्टर ये चार फैक्टर है हमारे। फिर आ जाते हैं हम mechanism that causes cellular ageing कौन कौन सा मैकेनिज्म होता है जो Cellular Aging को प्रमोट करता है, जिसकी वजह से Cellular Aging होती है। तो पहला हम लोग क्या फैक्टर पढ़े थे, इन्वायरमेंटल एंड मेटाबॉलिक इंसल्ट्स। जैसे यहाँ पे हमारा पहला फैक्टर था ना, यहाँ पे इन्वायरमेंटल एंड मेटाबॉलिक इंसल्ट, यही तीनों फैक्टर्स हम लोग मैकेनिज्म में पढ़ेंगे। तो पहला हमारा है environmental, environmental and metabolic insult. देखिए इन्वायरमेंटल और मेटाबॉलिक इंसल्ट्स में होता क्या है, इन्वायरमेंटल मेटाबॉलिक इंसल्ट्स की वजह से accumulation of the mutation in DNA. अभी देखिए accumulation of mutation in DNA होता, हो जाता कैसे, देखिए a variety of the metabolic insult, a variety of the metabolic insult, हम लोग क्या कौन सा पढ़े, इन्वायरमेंटल एंड मेटाबॉलिक इंसल्ट के बारे में पढ़े। A variety of the metabolic insult, insults means क्या होता है, an event which, which causes the damage of tissue, मतलब एक इवेंट जो टिश्यू के, टिश्यू को डैमेज करता है उसे बोलते हैं insult. A variety of metabolic insult over time may result in the damage to nuclear and mitochondrial DNA. जैसे जैसे समय पास होता है वैसे वैसे क्या होता है, देखिए इन्वायरमेंटल मेटाबॉलिक इंसल्ट्स में क्या होता क्या है कि जैसे जैसे समय पास होता है वैसे वैसे टिश्यूज डैमेज होते हैं, जिसके वजह से न्यूक्लियर एंड माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए का डैमेजेस होता है, म्यूटेशंस होता है, जिसके वजह से जो डैमेज न्यूक्लियर है माइटोकॉन्ड्रिया उसका क्या होगा, एक्युमुलेशन हो जाएगा सेल के अंदर, हाँ, और एंड म्यूटेशन, तो क्या होगा, accumulation and mutation in DNA, तो डीएनए में म्यूटेशन हो गया, accumulation of the mitochondrial cell organelles हो गया, तो उसके वजह से क्या होगा, सेलुलर फंक्शन डिक्रीज हो जाएगा। क्या होगा, डिक्रीज सेलुलर फंक्शन, क्योंकि डीएनए अगर डिस्टर्ब हो गया सेल का, हम्म, न्यूक्लियर डिस्टर्ब हो गया तो सेलुलर फंक्शन डिक्रीज हो जाएगा एंड सेल लॉस, और सेल लॉस हो जाएगा, सेल की कमी होगा, जिसके वजह से क्या होगा, Cellular Aging, पहला फैक्टर। दूसरा हमारा हो जाएगा टीलोमर शॉर्टनिंग। देखिए टीलोमर शॉर्टनिंग में होता क्या है, नॉर्मल सेल हैव लिमिट। देखिए एक जो नॉर्मल सेल होता है उसके पास लिमिट कैपेसिटी होती है डिवीजन की। जैसे यहाँ पे हमने पॉइंट डाला भी है, normal cell have the limit capacity for the replication and division. एक जो नॉर्मल सेल होता है उसमें एक लिमिट कैपेसिटी होती है डुप्लीकेशन की और डिवीजन की। डुप्लीकेशन मतलब नए सेल का फॉर्मेशन करना, डीएनए, नए डीएनए का बनाना, जब डीएनए बनेगा तभी तो नया सेल बनेगा, तो डुप्लीकेशन एंड डिवीजन की।
Cell of the child have the more capacity for the replication and division more than the older people. देखिए क्या आता है, चाइल्ड का जो सेल होता है, चाइल्ड का जो सेल होता है वो ओल्डर पीपुल के सेल से ज़्यादा रिप्लिकेशन होता है, उसमें डिवीजन ज़्यादा होता है। तो यहाँ पे क्या है, टीलोमर शॉर्टनिंग। अब क्या है कि रिप्लिकेशन और replication of the cell, okay, replication of the cell और डिवीजन किस पे डिपेंड करता है, टीलोमर्स। टीलोमर्स होता क्या है, जैसे कि जो हमारा क्रोमोसोम, आप एक क्रोमोसोम का स्ट्रक्चर देखें तो ऐसे और फिर ऐसे होता है, ऐसे, तो जो ये ऊपर का पॉइंट होता है, ये यहाँ इस वाले पार्ट को बोलते हैं हम लोग टीलोमर। ओके फ्रेंड्स, टीलोमर। हाँ, तो टीलोमर का फंक्शन क्या होता है, इसमें न्यूक्लियोटाइड्स के सीक्वेंसेस होते हैं, जो आरएनए, जो मतलब एक टेम्पलेट के जैसे ये काम करता है फॉर the replication के लिए, टेम्पलेट आरएनए टेम्पलेट के जैसे काम करता है, जिसपे न्यू आरएनए टेम्पलेट मिलके एक नया सेल बनता है, न्यूक्लियोटाइड्स होता है जो कंप्लीट रिप्लिकेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। अगर इसमें शॉर्टनिंग हो गई, अगर समय के साथ जैसे जैसे समय पास करता है सेल का, वैसे वैसे टीलोमर शॉर्ट हो जाता है। जब टीलोमर शॉर्ट हो गया तो सेलुलर रिप्लिकेशन कम हो जाएगा, डिक्रीज सेलुलर रिप्लिकेशन, और उसके बाद फिर जब सेलुलर रिप्लिकेशन डिक्रीज कर जाएगा सेल लॉस होगा, क्योंकि रिप्लिकेशन तो होगा नहीं सेल में, रिप्लिकेशन तो सेल का न्यू सेल का फॉर्मेशन ज़्यादा होगा नहीं, तो सेल लॉस हो जाएगा, जिसकी वजह से Cellular Ageing. और हमारा जो थर्ड पॉइंट हम लोग पढ़ेंगे वो क्या है, वो है हमारा थर्ड पॉइंट है abnormal protein homeostasis. Abnormal protein homeostasis होता क्या है, जैसे कि यहाँ पे हमने लिखा है टीलोमर का, यहाँ पे telomere is responsible for the complete replication of the chromosomes. Okay, अब एबनॉर्मल होम्यो, जैसे ये है ना हमारा point, abnormal protein homeostasis. Abnormal protein homeostasis होता क्या है, जब abnormal protein with the passage of time cell are unable to maintain abnormal protein homeostasis. जैसे जैसे समय पास करता है, हाँ, जैसे जैसे सेल ओल्डर होता है वैसे वैसे जो सेल है वो अनेबल हो जाता है, अयो अनेबल हो जाता है क्या, प्रोटीन होम्योस्टेसिस को मेंटेन करने के लिए, प्रोटीन की क्वांटिटी को मेंटेन करने के लिए, because of increase turnover, क्योंकि जैसे जैसे सेल ग्रोथ करता है उसमें प्रोटीन का टर्नओवर इंक्रीज हो जाता है, प्रोटीन की बॉडी में प्रोटीन की आवश्यकता ज़्यादा हो जाती है, तो because of increase turnover protein का टर्नओवर इंक्रीज कर जाता है एंड डिक्रीज सिंथेसिस, और सिंथेसिस क्या होता है, डिक्रीज कर जाता है। अब बताइए इंक्रीज, यहाँ टर्नओवर इंक्रीज हो गया, डिक्रीज सिंथेसिस हो गया, तो होम्योस्टैटिक डिसबैलेंस हुआ। जब होम्योस्टैटिक डिसबैलेंस होता है reduce the translation of the protein, जिसके वजह से ट्रांसलेशन, प्रोटीन का ट्रांसलेशन कम हो जाता है, जिससे क्या होता है कि प्रोटीन डिक्रीज बॉडी में, बॉडी में क्या होता है, प्रोटीन डिक्रीज कर जाता है, फिर डैमेजेस, हाँ डैमेजेस प्रोटीन, और डैमेज प्रोटीन ज़्यादा हो, जब रिकवरी होगा नहीं तो डैमेज प्रोटीन ज़्यादा होंगे, जिसकी वजह से क्या होता है, सेलुलर सेलुलर फ़ंक्शन डिक्रीज कर जाता है। हाँ, जब प्रोटीन बॉडी में डिक्रीज कर जाएगा तो सेलुलर फ़ंक्शन डिक्रीज हो गया, जब सेलुलर फ़ंक्शन डिक्रीज हो गया तो क्या होगा, cellular ageing. Okay friends, cellular ageing, cellular ageing की प्रॉब्लम्स आ जाएँगी बॉडी में। तो हमारा ये पॉइंट था। अब फिर हम लोग देख लेते हैं Cellular Aging के साइन एंड सिम्टम्स क्या होते हैं। Sign and symptom of the ageing. तो प्राइमरी Ageing देखो, देखिए हम लोग साइन और सिम्टम्स को टू पार्ट में डिवाइड किए। एक होता है एक प्राइमरी Ageing और सेकेंडरी Ageing. प्राइमरी Ageing जो कि जनरली सारे सेल्स में होता है, सारे बॉडी में होता है, सारे पर्सन में होता है। तो प्राइमरी Ageing क्या है हमारा? Primary ageing loss of hair. Hair जैसे जैसे एज क्रॉस करता जाता है, टाइम टाइम लॉस होता जाता है, तो हेयर का लॉस बढ़ इंक्रीज कर जाता है, लॉस ऑफ हेयर इंक्रीज हो जाता है। ओके फ्रेंड्स, ग्रे हेयर मतलब बाल जो है, हेयर जो है हमारे वाइट कलर के होने लगते हैं। वाइट कलर के प्रोटीन्स की कमी से, क्रिएटिन की कमी से, बहुत सारे विटामिन मिनरल्स की कमी से क्या होता है, हेयर वाइट करने लगता है, वाइट हो जाता है। स्किन पिगमेंटेशन, जब न्यू स्किन होता है, छोटे बच्चे का जो स्किन होगा उसमें स्किन पिगमेंटेशन ना के बराबर होगा, नेग्लिजिबल होगा। और जैसे जैसे ओल्ड होते जाएँगे वैसे स्किन के पिगमेंटेशन ज़्यादा हो जाएँगे, स्किन पे बहुत सारे पिगमेंट्स आ जाते हैं। हम्म। और फिर चौथा पॉइंट का effect on the hearing and vision. Hearing पे और विजन पे भी बहुत ही ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है, हम्म, Ageing में। और सेकेंड, सेकेंडरी Ageing क्या है? सेकेंडरी Ageing वह होता है कि जो कि अगर हम चाहें तो इसको मेंटेन कर सकते हैं, बॉडी चाहे तो इसे मेंटेन करता है एक्सरसाइज के थ्रू, डाइट के थ्रू। जैसे कि सेकेंडरी Ageing में क्या है, डिजीज है। डिजीज क्यों होने लगता है? Because of the weak immune response due to the passing of the age. जैसे जैसे डिजीज, सेकेंडरी Ageing में क्या आ जाता है, जनरली सारे डिजीज आ जाते हैं। जैसे जैसे Ageing आता है, टाइम स्पेंड होता है हम लोग का, हाँ, वैसे वैसे पासेज, जैसे जैसे पासेज ऑफ टाइम होता है, बॉडी का, सेल्स का पासेज ऑफ टाइम होता है, उसकी इम्यून सिस्टम वीक हो जाती है, इम्यून सिस्टम वीक होने लगती है, उसका इम्यून रिस्पॉन्स वीक हो जाता है, जिसके वजह से क्या होता है कि बहुत सारे डिजीज अटैक्स कर जाते हैं, अटैक हो जाते हैं। और सेकंड पॉइंट है एब्यूजेज। एब्यूजेज जैसे कि लोग, लोग जैसे तो ग्रोथ करते हैं, स्मोकिंग करना स्टार्ट कर देते हैं, ड्रिंक करना एक्सेट्रा। तो स्मोकिंग ड्रिंक के वजह से भी इम्यून सिस्टम में बहुत इफेक्ट पड़ता है, जिसके वजह से स्किन लचीला हो जाता है, फिर बहुत सारे, बहुत सारे स्किन डिजीज, लंग्स डिजीज वगैरह आ जाते हैं। तो ये हमारा हो गया प्राइमरी Ageing और सेकेंडरी Ageing. सेकेंडरी Ageing क्या? सेकेंडरी Ageing को मेंटेन किया जा सकता है, हाँ, डाइट के थ्रू, एक्सरसाइज के थ्रू, योगा वगैरह करके। प्राइमरी Ageing को मेंटेन, मेंटेन नहीं किया जा सकता। और फिर हम लोग पढ़ लेते हैं। अब देखिए changes during ageing at the system level, जैसे Ageing के समय क्या-क्या चेंजेस आते हैं जिसके वजह से सेल ओल्ड हो जाता है, Ageing. तो changing during the ageing at system level पे, हम लोग पहला पॉइंट पढ़ेंगे सिस्टम लेवल पे। सिस्टम लेवल पे क्या क्या होता है देख लेते हैं। Skin become thinner, skin thin हो जाता है एंड लॉस ऑफ इलास्टिसिटी, और इलास्टिसिटी लॉस हो जाता है and become and become rough, skin thin हो जाता है, loss of elasticity, elastic elasticity skin की लॉस हो जाती है एंड स्किन बिकम रफ हो जाता है। क्यों? क्योंकि एबनॉर्मल प्रोटीन होम्योस्टेसिस, प्रोटीन का होम्योस्टेसिस जब एबनॉर्मल होगा तो skin loss loss his elasticity, अपनी इलास्टिसिटी को खो देगा, हम थिनर हो जाएगा, स्किन पतला हो जाएगा, रफ हो जाएगा, प्रोटीन सिंथेसिस। सेकेंड पॉइंट है heart shrink. Heart shrink means होता है कि जो कार्डियक सेल्स होते हैं, कार्डियक टिश्यू होता है हमारे बॉडी हार्ट का, कार्डियक कार्डियक टिश्यू जो होता है, हम्म, जब Ageing आए तो आएगा तो सारे सेल्स में ना आएगा, तो कार्डियक टिश्यू भी लूज हो जाता है, श्रिंक हो जाता है। हम्म, तो यहाँ हार्ट श्रिंक से ये मतलब है, ओके। और थर्ड पॉइंट हमारा reduce blood flow, blood flow भी कम हो जाता है और रिड्यूस सेलाइवेशन, अब देखिए सेलाइवेशन भी कम हो जाता है, सेलाइवेशन डिक्रीज कर जाता है and gastric juice, gastric juice भी कम हो जाता है, जिसके वजह से डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स बहुत सारे आ जाते हैं Ageing. अकॉर्डिंग टू Ageing, जैसे जैसे Ageing होता है वैसे वैसे डाइजेस्टिव प्रॉब्लम आ जाते हैं। फिर इफेक्ट ऑन द स्केलेटन, और बहुत ही ज़्यादा इफेक्ट स्केलेटन पड़ता है, मेनली किस पे, ज्वाइंट्स पे। ओके फ्रेंड्स, ज्वाइंट्स पे ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है एंड फर्टिलिटी, और फर्टिलिटी पर भी इफेक्ट पड़ता है। ओके, अब हम लोग सेकंड पॉइंट पर चेंजेस एट सेलुलर लेवल, हम लोग किस सिस्टम लेवल पे चेंजेस पढ़ लिया, अब सेलुलर लेवल पे चेंजेस पढ़ लेते हैं फ्रेंड्स। तो चेंजेस लेवल सेलुलर देखते हैं, डिक्रीज टेंडेंसी टू सेल डिवीजन। अभी हम लोगों ने पहले पहले देखा ना कि सेल में डिवीजन की टेंडेंसी कम हो जाती है, क्यों? क्योंकि shortening of the telomere, shortening of telomere, telo क्योंकि पासिंग ऑफ जैसे जैसे टाइम पासिस होता है वैसे वैसे टीलोमर की शॉर्टनिंग हो जाती है, और जब टीलोमर शॉर्ट हो जाता है तो सेल डिवीजन कम हो जाएगा, जिसके वजह से क्या होगा, इसका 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 रिजल्ट क्या होगा, सेल सेल की जो क्वांटिटी है वो बॉडी में कम हो जाएगी। रिपेयरिंग एक्टिविटी डिक्रीज हो जाती है, सेल की रिपेयरिंग एक्टिविटी डिक्रीज हो जाती है, permeability of the cell membrane affected. अब देखिए क्या होता है, सेल मेम्ब्रेन की परमेबिलिटी इफेक्ट, जैसे जैसे सेल ओल्ड होता है उसकी परमेबिलिटी जो होती है, जो सेल का मेम्ब्रेन होता है, इसकी परमेबिलिटी इफेक्टेड हो जाती है। हाँ, परमेबिलिटी जब इफेक्ट हो जाएगी या फिर जिसकी वजह से जो ट्रांसपोर्ट होगा आयंस का, मिनरल्स का जो ट्रांसपोर्ट होता है वो इम्बैलेंस हो जाता है, इम्बैलेंस कहीं ज़्यादा तो कहीं कम, तो इम्बैलेंस हो जाता है। तो ये रहा हमारा सेलुलर लेवल। तो ये हमारा था journal ageing, cellular ageing friends. Okay friends, cellular ageing था। Thank you for watching. Please video को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।